इसीलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि कोई भी ख्याल बिना बताए मत रहना। कई बार अंदर वाला सोचता है मैंने हटा दिया, कई बार अंदर वाला सोचता है मैंने जीत लिया, कई बार लगता है नहीं ऐसे ही लहर आई चली गई। पर कुछ माया ऐसी होती है जिसकी लहर उठना भी हमारे लिए नुकसानदायक है, क्योंकि मन कहीं ना कहीं अपनाना चाहता है। इसीलिए इस बात पे बड़े सच्चे भी रहना है और सतर्क भी रहना है कि कोई भी इस तरह का ख्याल हमारा अनअटेंडेड ना रह जाए। हर ख्याल का ट्रीटमेंट होना चाहिए। सूक्ष्म से सूक्ष्म मन की माया जब हम गुरु के आगे आके रखते हैं तो उसका निवारण होता है। dada bhagwan की एक बात हमेशा याद आती है। उन्होंने बोला, जैसे तुम डॉक्टर के पास ऑपरेशन के लिए जाते हैं, सबसे पहले वो अनीमा दे के पेट साफ करता है, उसके बाद ऑपरेशन करता है। ऐसे ही जब गुरु के पास आओ तो सबसे पहले अपने पेट की सफाई करवाओ। अब यहाँ पेट तो नहीं है, मन है, जिसमें नाना प्रकार के ख्याल हैं, उसकी सफाई करवाओ। और दूसरी बात दादाजी ने बताई कि जब कोई अपने मन की छुपेली बातें गुरु से आके करता है, गुरु का उसमें विश्वास जागता है, तो ये सच पाने आया है, गुरु की नज़दीकी हासिल होती है। ये मत समझना मन बताने से, ख्याल बताने से शायद हमें डिस्टेंस मिले, शायद हमें इग्नोर किया जाए, ये सोचा जाए कि शायद ये योग्य नहीं है। पर जब तुम अपने मन की छिपेली बातें गुरु से आके करते हैं, डोज तो देता ही है, पर गुरु को एक एतबार भी जागता है, तो बराबर इनको सच पाने की जिज्ञासा है, इनके अंदर पूरी श्रद्धा है गुरु के लिए, तब तो अपना मन खाली करता है ना आके। सो मन खाली करना भी बहुत ज़रूरी वाला काम है। ये सब अज्ञान की बातें, अज्ञान के विचार दुनिया वाले बहुत डालते हैं। गुरु क्यों बचाना चाहता है हमको इस माया से? क्योंकि जहाँ ये माया भीतर जाएगी, ये माया दूसरी माया से भी बुरी है। अज्ञान की जो माया थी ना, उस माया से बुरी निष्काम की माया। जैसे बोला जाता है, ऊंट अपना पेशाब दूर करता है, पर बैल की पेशाब में फिसल के गिरता है। तो इंसान की एक स्थिति है, उसको ये माया ज़्यादा बांधती है, और कोई प्रयोजन नहीं है। तुम जाओ करो, अच्छी बात है, संदेशी दोगे, लेकिन एक बात फील करो, जब हम कहीं भी कार्य में लगते हैं, अगर चार लोग वाह वाह करते हैं, यहाँ से नाना होती है गर्दन से, कानों से अंदर कुछ कुछ जाता है, ज़रूर जाता है, क्योंकि हाव भाव बदलते हैं, फिर नज़रें ढूंढती हैं आज इनको क्या फील हो रहा है, तारीफ की इच्छा होने लगती है। आप अभ्यास के बदले लेक्चर पावर बढ़ानी शुरू कर देते हो। दादाजी का एक वचन है, पता नहीं तुमने सुना कि नहीं, अभ्यास के बदले उपदेश की इच्छा मूर्ख को होती है। मूर्ख व्यक्ति है जो प्रैक्टिस में तो लगे नहीं, अभ्यास में तो लगे नहीं और उपदेश करने में लग जाए, तो पहले ज़रूर अभ्यास को वक्त देना है। अगर इस माया ने खींच लिया तो फिर हम गए काम से। स्वामी स्वामी बजने लगी, लगन राम से छूटी। वो स्टेज नहीं आने देनी है जहां हम सिर्फ बाहरी कार्य के लिए रह जाएं और अपने जीवन वहीं की वहीं रह जाए। सबसे पहले सुजाग होके आत्म जागृति की मेहनत करनी है। मेरे पास जीवन थोड़ा है, काम अभी बहुत है। भले हम कितना कहें गुरु तुम्हारी शरण आके समाधानता हो गई, गुरु तुम्हारी शरण आके काम उतर गया, तो भी आप जानते हो सूक्ष्म मन की लहरें अभी बहुत हैं, सूक्ष्म जगत बहुत है। भले हम बाहर से कहते हैं आनंद में हैं, पर सुख दुख अभी भी हिलाते हैं। भले हम बाहर से कहते हैं जगत मिथ्या है, पर जब कोई हालत खड़ी होती है सतभाव भी आ ही जाता है। भले हम कहें प्रशंसा मेरे अंदर नहीं जाती है, लेकिन वो जाती है। ये जो खुशी होती है, एक बार किसी ने पूछा था गुरुजी से, भगवान आप भेजते हो कहीं? भले हम बाहर से ये भी कहते हैं, समझते हैं सब गुरु का, पर एक खुशी की लहर भी होती है अंदर। भगवान ने बोला यही खुशी बढ़ते बढ़ते अहंकार बनेगी। आज तुम्हें लग रहा है खुशी है, पर ये खुशी बढ़ते बढ़ते कब अहंकार का रूप ले लेगी तुम्हें खुद भी पता नहीं चलेगा। इसलिए गुरु हमको सावधान करता है। ऐसा नहीं गुरु को हमारे कार्य से खुशी नहीं है, ऐसा नहीं कि उसको कोई जेलेसी है कि तुम्हें कोई जाने ना पहचाने ना, लेकिन अंतर्मुखता दृढ़ हुए बिना एक नया बहिर्मुखता का रास्ता अगर पकड़ लिया तो अपना लक्ष्य तो इस भीड़ में पता ही नहीं चलेगा कहाँ चला गया, गुम हो जाता है ये लक्ष्य अपना। इसीलिए गुरु कहता है पहले अपना लक्ष्य पकड़ो। मेरी स्थिति अपने स्वरूप में पक्की हुई, मैं आत्मा से आत्मा में संतुष्ट हुआ, मैं आत्म जागृति में आया, वरना क्या होगा, एक होड़ यहां भी शुरू हो जाती है, इसके इतने मेरे कितने, नई मुसीबत खड़ी हो गई। कृष्ण को ये नहीं आया। 85 इयर्स भगवान कृष्ण के पास ज्ञान था, उन्होंने प्रकट ही नहीं किया। और जब प्रकट किया, कृष्ण और अर्जुन एक एक भीड़ की आकांक्षा हुई उनको, उसके बाद भी वो 125 साल तक जिए, उन्होंने कोई संघ नहीं बनाया, कोई कार्य नहीं किया, क्योंकि जब अपनी स्थिति दृढ़ होती है अपनी आत्मा में, तो किसी प्रकार की माया का बंधन नहीं आ सकता है। पर जब अपनी स्थिति अपने में दृढ़ नहीं है तो उलझन पैदा हो जाती है। एक बार किसी शहर से कोई दिल्ली आए, इलाज विलाज कराने आए थे, भगवान ने एड्रेस दे दिया हम लोगों का। SATSANG आते रहे, महीना डेढ़ SATSANG सुना, खुश हुए, अपने शहर वापस गए। वहां से चिट्ठी लिखी उसने, आपके यहाँ तो काफी लोग थे, हमारे पास भी उस समय सौ सवा सौ आते होंगे। बोले आपके यहाँ तो काफी लोग थे और मेरे यहाँ तो चार पांच ही आते हैं। हमने उसको तुरंत चिट्ठी लिखी, अर्जुन कृष्ण भी एक एक थे, और एक हो या दस हो, ज्ञान तो मैं स्वयं को सुनाता हूं, तुम ये कौन से पचड़े में पड़ गई हो नए। वो और ज्ञान सुना, खुश हुई, पर वो रोज काउंटिंग करती रहती थी, यहां इतने, मेरे यहां इतने। हमने कहा ये मेरा उद्धार करेंगे, तेरा उद्धार करेंगे, तेरा निश्चय तुझे तारेगा, पहले अपना निश्चय हासिल करो, बाकी सब बातें साइड कर दो। सबसे पहला काम करो, अपने निश्चय में पक्के हो जाओ, क्योंकि किसी भी परिस्थिति में हमारा निश्चय हमारा साथी हो सकता है, बाहर खड़ी भीड़ साथी नहीं हो सकती है। अभी देखा सबने, गुरुजी के पास लाखों लोग, पर कौन काम आ सका? कहा हम सबने चलो भगवान हमारी जीवन इनको लग जाए, कहा हम सबने होगा। लाखों आवाजें निकली होंगी, लाखों दिल से पुकारे निकली होंगी, तो भी सिर्फ उनका निश्चय उनके साथ था।
सारे ही बाहर रह गए ना, सब बाहर रह गए, आईसीयू के भी बाहर रह गए, कौन जा सका? क्या था साथ? अपना निश्चय। इस बात को गांठ बांध लेना, पहले मुझे अपना लक्ष्य हासिल करके रहना है, बाकी सब काम बाद के होते रहेंगे, होवे नहीं होवे इससे भी फर्क नहीं पड़ता। आज ज्ञान सुन के अगर आपने निष्काम ना किया, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, पर ज्ञान सुन के निश्चय नहीं किया, बहुत फर्क पड़ जाएगा, पछतावा होगा, मुझे सच मिला भी था और मैंने गवा दिया, ज्यादा पश्चाताप होगा। एक अज्ञानी व्यक्ति जिंदगी गवा के जाए शायद कम दुखी होगा, पर जिसको मिला और उसने गफलत से गवाया, उसकी तकलीफ बहुत ज्यादा होगी। सो हमको ध्यान रखना है, हमारा पुरुषार्थ अपने लक्ष्य के लिए निरंतर चल रहा है, बाकी किसी बात के लिए नहीं। आज कहीं चले जाओ, दो भजन गा दोगे, लोग तब भी तारीफ कर देंगे, फिर आवाज में बनावट आने लगेगी। भीगना है भजन अपने भीगने के लिए, अपनी भक्ति के लिए, अपनी लीनता के लिए। भजन दूसरे के लिए नहीं होना चाहिए। भजन भी अक्सर दूसरे को सोच के हम गाते हैं, इनको ये वाला अच्छा लगता है, मैं इसको इस तरह से गाऊं, मैं इस तरह से नाच नाच के गाऊं। हम एक्टर हैं, हम स्टेज शो कर रहे हैं, नर्तकी का काम मिला है हमें, क्या काम है? भजन मुझे लीनता दे। जिस भजन ने मुझे लीन नहीं किया, मैंने भजन नहीं गाया, वो एक माया का गाना गाया है बस। मेरी एकाग्रता पूरी पूरी बन जानी चाहिए। जब एक भजन भी गाओ, हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन से गाओ, गुम हो जाओ। आंख बंद होती है हो जाने दो, माइक गिर जाता है गिर जाने दो, परवाह करने की जरूरत नहीं। मीरा एक दिन SATSANG करती थी, तो SATSANG में भजन गा रही थी और वो लीन हो जाती थी, भजन गाते गाते पता ही नहीं चलता था। एक नया कोई आया था उस दिन, काफी देर तो बैठा रहा, भैया आंख खोले मैं सलाह दूं आंख, और मीरा तो आंख ही नहीं खोलती थी। आखिर मीरा के सामने वाली दीवार पे लिख गया, सुर से गाओ।
भाई तुम गा तो रही हो पर सुर से नहीं गा रही हो, सुर से गाओ। मीरा ने बड़ी देर बाद आंख खोली, देखा लिखा है सुर से गाओ, उसने नीचे लिख दिया भाव से गाओ। सुर से गाने की जरूरत नहीं है, भगवान तो बेसुरों की आवाज भी सुनता है, बल्कि सुर वालों की आवाज नहीं पहुंचती क्योंकि वो तो सुर की करेक्शन में ही लगे रहते हैं। पर भाव से गाने वाले की आवाज भगवान तक पहुंचती है। पर हम ये सोचते हैं हम सुर से गाएं, हम बढ़ा के गाएं, हम बना के गाएं, सबको ना अच्छा लगेगा। क्या इन सबको प्रसन्न करना मेरा धर्म है? मैं जिसको प्रसन्न करने के लिए बैठा हूं उसकी शर्त केवल एक है, मेरे से तार जोड़ के गा। उसकी शर्त इतनी है, उसको और किसी चीज से लेना देना ही नहीं है। कभी हम नाचते हैं तो भी हमारा ध्यान दस दिशाओं में, मीरा वाला नाच क्यों नहीं है? मीरा वाला नाच होए आप अपने में खो जाओ ना। मन इधर देखता है, इधर देखता है, आंखें घूमती हैं, किस लिए? ये सब चीजें हमारी साधना में बाधा हैं। अगर मुझे बाहर से प्रशंसा लूटनी है, अगर मुझे बाहर की वाहवाही अच्छी लग रही है, मैंने अपने पैर फिसलाने का और अपने पतन का इंतजाम कर लिया है, क्योंकि मेरी भक्ति की तार टूट जाएगी और मैं कहीं और पहुंच जाऊंगा। गुरुजी को हमेशा हम लोगों ने देखा, भजन कैसे सुनते थे? आंख बंद करके। अक्सर देखा होगा, बड़ा कोई नया भजन गा दो, थोड़ी देर आंखें खोल के देखते थे, सुनते थे, गा भी लेते थे दो लाइनें, उसके बाद आंख बंद उनकी। क्या कारण? एक अपनी लीनता, पहला कारण। दूसरी बात, अपने में ना मानना, गुरु को रीडायरेक्ट, रीडायरेक्ट, अपने में नहीं मानना। अब वो आंख खोलेंगे तुम इशारे करोगे, वो आंख खोलेंगे तुमसे आंख मिलेगी, तुम्हारा भाव है तुम तो अर्पण करोगे, पर उनको उस भाव को स्वीकार ही नहीं करना है, उनको वो भाव अपने गुरु को अर्पण करना है। सो आंख ही बंद कर लेते थे। कभी-कभी तो ताली बजा रहे हैं, नाच रहे हैं सब, ताली बजाते बजाते थोड़ी देर में देखते थे हम आंखें बंद हैं।
अरे ये कहाँ चले गए? ये अपने प्रीतम के पास चले गए, ये अपने भगवान में खो गए। अब इनको बाहर हमारे शब्दों से, हमारी बातों से कोई लेन देन नहीं है। वो आपसे आप में राजी हुए बैठे हैं। आज ये आलम है, कोई शब्द बोल रहा है, कोई नाच रहा है, हो सकता है कल ये ना हो, फिर क्या वो उदास हो जाएंगे? फिर क्या कल उनको अभाव महसूस होगा? नहीं होगा, क्योंकि आज ही वो इन चीजों को स्वीकार के राजी नहीं है। तो जब तक हम इन चीजों को कैच नहीं करेंगे लाइफ में, अच्छा तो बड़ा लगता है, बाहरी जो खेल है ना, बहुत अच्छा लगता है, बैठ जाओ, भजन गाओ, अभी यहाँ सामने आ जाओ, इशारे करो, फूल डालो, अच्छा तो बड़ा लगेगा, लेकिन कितनी देर भीगोगे इसमें? जितनी देर यहां हो ना, ज्यादा में ज्यादा बाहर तक जब लोग वाह वाह कर देंगे, अरे तुम जहां पहुंचती हो रौनक लगा देती हो, तुम आ जाती हो जान आ जाती है, बस। उसके बाद घर पहुंच के तुम क्या हो, जो तुम गए थे वही कलर कुटिया वापस आए हो। कोई आनंद की लहर। अब ये भी बड़ा फर्क है, एक है लीन होके आनंद जाग जाना अंदर, एक है बाहरी मस्ती, बाहरी मौज, बाहरी प्रशंसा, उसकी खुशी। हम उस खुशी को कभी-कभी आनंद मानने लगते हैं। डिफरेंशिएट करना सीखो। आनंद माना जो ना आनंद कभी नहीं होगा, आनंद माना जो एक रस रहेगा, आनंद माना जिसकी मस्ती आपके साथ चलेगी, और आनंद माना जिसमें कोई नाम रूप साथ नहीं चलेगा। अभी जब आप बाहरी चीजों से खुश होके जाओगे ना, चेहरे इन लोगों के आगे आएंगे, फलानी ने ये कहा, फलाने ने वो कहा, उनके वर्ड्स गूंजेंगे, उनकी शक्लें याद आएंगी। और जब किसी को अंदर का आनंद होता है, खो जाता है वो। भजन गाते हो ना, मैं तो खोई खोई नाचूं रे गाऊं, पर खो गए तो उसके बाद नाच रहा हूं या गा रहा हूं याद थोड़ी रहता है। क्यों बोला सखी लीजो संभाल, भाई कोई संभाल लो, अब मेरे से अब अपने को संभालना भी मुश्किल है। मैं तो जिसके याद में मैंने जहां से अपनी शुरुआत करी, मैंने जिसके लिए भजन गाया, वो मेरा सांवरा, मैं उसमें गुम। पर हमको गुम होते हुए भी होश है, गा हम ये रहे हैं, मैं तो खोई खोई, पर आंखें फिर भी देख रही हैं किसका क्या रिएक्शन है। मैं खोई तो खो जाऊं ना, मुझे क्या करना है।
मुझे अंदर के आनंद के लिए प्रयत्न करना है। माध्यम देखो बहुत सारे हैं, कभी भजन माध्यम है, कभी सत्संग माध्यम है, कभी नाचना भी माध्यम है, लेकिन इस सब में बुद्ध की समाधि अनुभव होनी चाहिए। बुद्ध की समाधि में मीरा का नाच ना हो चलेगा, चलेगा, नहीं नाचे बुद्ध समाधि में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर मीरा के नाच में बुद्ध वाली समाधि की स्थिरता जरूर महसूस होनी चाहिए। इस बात पे ध्यान देना, क्योंकि मीरा का नाच अगर अंदर की समाधि नहीं बनता तो वो एक सांसारिक नाच हो जाता। मीरा के नाच की महिमा ही यही है कि मीरा का नाच समाधि की तरफ ले गया उसको। बाहर से नाच दिखता है, अंदर वो बुद्ध वाली समाधि, बुद्ध वाली स्थिरता अनुभव करती है। जब तक हम उस स्थिरता का बार-बार अनुभव नहीं करते, हमारी ये बातें बाहरी रह जाती हैं। हमेशा कोशिश हो अंदर की स्थिरता को प्राप्त करने की। थिर मन ब्रह्म, अथिर मन संसार। शरीर भले हरकत में है, मन स्थिरता में होना चाहिए, मन एकाग्रता में होना चाहिए। वो एक अलग बात, तेरा इष्ट जो भी है, नेचुरल सी बात है, भजन चाहे राम का गाओ, नानक का गाओ, कृष्ण का गाओ, तस्वीर तो अपने गुरु की आगे आ जाती है, वो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो तस्वीर कायम रहनी चाहिए, इतनी कायम रहनी चाहिए जो मुझे बाहर की माया में चलायमान ना होने दे। वो ध्यान रखने जैसी बात है। हो जाऊं मैं तुझ में ऐसी मगन, ना डोलाए तेरी माया करूं ऐसा यतन। तेरे वचनों में सदा लिव लागी रहे, ब्रह्माकार वृत्ति मेरी जागती रहे। ब्रह्माकार वृत्ति खाली ज्ञानी की नहीं होती है, भगत की भी ब्रह्माकार वृत्ति है। क्या गोपियों की ब्रह्माकार वृत्ति नहीं है? क्या नामदेव की ब्रह्माकार वृत्ति नहीं है? क्या धन्ना भगत की ब्रह्माकार वृत्ति नहीं है? उनका ब्रह्म कौन है? गोपियों का कृष्ण ही तो गोपियों का ब्रह्म है।
उद्धव निराकार ब्रह्म के पीछे भागते हैं, गोपियां साकार ब्रह्म के पीछे होली हैं। गोपियों का कृष्ण ही गोपियों का ब्रह्म है, वो दूसरे ब्रह्म को नहीं जानती हैं। उनको निराकार ब्रह्म की कोई पहचान ही नहीं है। निराकार ब्रह्म कुछ होता है गोपियां नहीं जानती, लेकिन गोपियों का कृष्ण ही गोपियों का ब्रह्म है। तो इसका मतलब भक्तों की भी ब्रह्माकार वृत्ति होती है। कैसे होती है? जब भक्त का ध्यान अपने भगवान के सिवाय कहीं नहीं जाता है, ये होती है भक्त की ब्रह्माकार वृत्ति। जब उसको सोते जागते उठते बैठते लौ अपने भगवान से लगी हुई है, ये होती है ब्रह्माकार वृत्ति। और कोई बाहरी वृत्ति नहीं चाहिए हमें, यही है ब्रह्माकार वृत्ति। ये जो अंदर मन खुब जाए भगवान में, स्थिर हो जाए, यही तो उसकी ब्रह्माकार वृत्ति है। बाकी ब्रह्माकार वृत्ति के लिए क्या यत्न करना है उसको? जो जिज्ञासु या ब्रह्म ज्ञान पाने वाले साधक ब्रह्म ब्रह्म करके ब्रह्माकार वृत्ति बनाते हैं, मीरा की गोपियों की वो वृत्ति कृष्ण के प्रेम में। अब ब्रह्म ज्ञानी क्या कहेगा? जड़ चेतन ब्रह्म है। मीरा क्या कहती है? जहर का प्याला आया, अमृत, अमृत कहती है ना उसको। फिर सर्प आ गया, आया जब काला नाग, बोली धन्य मेरे भाग, प्रभु आए आज सांप के लिबास में, आओ आओ बलिहार काले कृष्ण मुरार, बड़ी कृपा कृपा निधान की, धन्यवारी हूं मैं आपके एहसान की। अब इससे क्या समझ में आ रहा है? मीरा की ब्रह्माकार वृत्ति है। अगर ब्रह्माकार ना कहो, कृष्णाकार कह लो, श्यामाकार कह लो, है तो सही ना, वही ब्रह्माकार वृत्ति है। कृष्ण कौन है? अगर अर्जुन को कृष्ण पहचान देते हैं कि मैं ही निराकार ब्रह्म हूं, निराकार भगवान हूं, देते हैं। अगर अर्जुन को बोल के पहचान दी, गोपियों की भक्ति से प्रसन्न होके उनको भीतर ही भीतर जनवा दिया कि मैं ही वो ब्रह्म हूं, गोपियां नहीं डरती हैं कि मेरे को ब्रह्म का निश्चय करना है, ब्रह्माकार वृत्ति बनानी है। गोपियों को तो पक्का विश्वास है कृष्ण ही हमारा ब्रह्म है।
और वो उसी के भाव में खोई हुई हैं। अब आप सारे दिन देखो आपकी ये वृत्ति कितनी देर कायम रहती है। अगर कबीर ने कसम उठा लिया, घड़ी एक विसरू राम को तो ब्रह्म हत्या मोए होए। आपने कसम उठाई या नहीं उठाई, लेकिन जहां जहां अपने प्यारे को भूल रहे हो, ब्रह्म हत्या का दोष तो आ ही रहा है। वैसे कहते हो प्यारा, वैसे कहते हो मेरे प्राण धन, वैसे कहते हो मेरे और चंदना, कितने नाम देते हो भगवान को, लेकिन फिर भूलते कैसे हो उसको? फिर कैसे किसी माया में लिप्त हो जाते हो? फिर कैसे बहिर्मुख हो जाते हो? पाण ये प्रैक्टिस करो, जहां बहुत वाहवाही भी मिले, भगवान बोलते थे वहां नहीं जाना, और जहां मारपीट मिले, अपमान मिले, वहां बार बार जाना। और बहुत कठिन तपस्या है ये, और भगवान कराते थे। कहीं जाओ प्रशंसा मिली, नहीं रहने दो, अब अगली बार कोई और चला जाएगा वहां। और कहीं कहीं हमारे यहाँ ही सत्संग होता था, एक के घर हम करते थे, बैंक मैनेजर था, उसके पास हर बात की काट। हम बोलते थे भगवान सत्संग हटा दें, पूरा टाइम बहस करता है। नहीं नहीं, तुम्हारा ज्ञान खुलेगा। उसके घर रोज का रखो सत्संग। साल भर उसके घर सत्संग करवाया, साल भर, चाहे वो सत्संग में टिका भी नहीं। बाद में भगवान आए, उसको कुछ बातें अच्छी नहीं लगी, छोड़ गया। पर भगवान बोले हमने तो अच्छा किया, तुम्हें मजबूती आई। अब फर्क क्या हो जाता है, चाहे आप सुनते ही हो। अब जहां प्रशंसा मिलती है, वाहवाही मिलती है, अट्रैक्शन होता है, क्योंकि आपका मन इसको क्या नाम देता है? प्यार। प्यार मिलता है, बहुत प्यार मिलता है, बहुत प्यार मिलता है। और जहां कहीं खरा सच होगा, दादा की तलवार लटक रही होगी, मन कहेगा अच्छा तो लगता है पर थोड़ी सख्ती ज्यादा है। पर सख्ती के बिना आप अपने बच्चे की ट्यूशन कहां लगाते हो? सख्त टीचर के पास। हम लोग ना कभी कभी मुंझ जाते थे, भगवान स्ट्रिक्ट बहुत होते थे शुरू में, एज भी हम लोगों की छोटी, फिर अपने शहरों में सुन, सुनना भी आप, सुनाना भी आप, कोई समझाने वाला तो था नहीं। कभी कभी मुंझ जाते थे। नीना मम्मी प्यार से कमरे में बुलाते थे और बोलते थे बेटा स्ट्रिक्ट मास्टर के अंडर में ना बनावट अच्छी होती है, मैं जानती हूं ये सख्ती करती है तुम लोगों पे, बहुत गुस्सा करती है, अच्छा करती है, पर स्ट्रिक्ट मास्टर के अंडर बनावट अच्छी होगी। मन को ये पहलू भी क्लियर करके चलना।
क्योंकि ये पहलू क्लियर नहीं होगा अगर, फिर भाग सकते हो। मन कहेगा कम करूं जाना, जब जाओ पकड़ा जाता हूं। क्योंकि मुश्किल ये है, जिसको ग्राहकी बढ़ानी है वो तुमसे पर्सनल सवाल नहीं करेगा, लेकिन जिसको तुम्हें बढ़ाना है वो तुमसे कुरेद कुरेद के भी प्रश्न करेगा, पूछेगा क्या रिएक्शन हुआ, क्या चला, क्यों, तेरी मन की माया पता चलनी चाहिए। गुरु माया पूछेगा, फिर माया के निवारण के लिए डंडा उठाएगा। दोनों काम होने। यहां पैर रखना तो संभाल के रखना, हम शुरू से ही बताए देते हैं सबको, यहां पैर रखना हो तो संभाल के रखना, क्योंकि बख्शते हम फिर किसी को नहीं। थोड़े दिन देखते हैं आ रहा है आ रहा है, मन बन रहा है इसका, उसके बाद फिर हम सर्विसिंग शुरू कर देते हैं। सीधी बात है, हमारे पास ना लिहाज है, ना डर है, ना शर्म है, ना मुझे ये भय है कि भाग जाओगे या मेरी निंदा करोगे। करो जाके, क्या कहोगे मेरी निंदा में? दादा की तरह गाली देता है, हाँ देते हैं, और क्या कह लोगे बताओ, क्या बोलोगे इससे ज्यादा? तो वो तो टेंशन है नहीं। लेकिन अगर समाधानता से नहीं बैठोगे और कुछ नेगेटिव अप्रोच ले जाओगे, चलते चलते गिर जाओगे, ध्यान रखना। कभी पहले तो माइंड में कुछ नेगेटिव अप्रोच बने नहीं, गलती से कभी बन जाए समाधान करके जाना, अदरवाइज ये मार्ग पूरा नहीं चढ़ पाओगे। ये फिसलनबाजी वेड़े हैं, ये रास्ते ऐसे हैं जैसे हिल स्टेशंस पे जाओ ना, बर्फ पड़ी हो, सड़क पे चलते चलते पैर फिसलते बर्फ में। शुरू में जब ताजी ताजी गिरती है तब तो रुई जैसी, बाद में हार्ड हो गई। अब चलो पैर रखो और गए। हम लोग एक बार गए थे मनाली SATSANG के लिए, किसी ने बुलाया था, तो शाम को फ्री हुए SATSANG से, ये लोग बोले थोड़ा टहल के आए। अब टहलने गए, चार जाती बार चार आती बार, एक फिसला, उसको उठाते उठाते और फिसल गया, दो कदम चले एक और फिसल गया। ये मार्ग संतों ने क्या बोला इसको? फिसलनबाजी वेड़ा, साबुन की सीढ़ी, पैर फिसलते हैं, पर अपना निश्चय दृढ़ हो तो पैर जमते हैं। ये भी अनुभव है। फिसलते तब तक हैं जब तक माया का पानी।
तब तक फिसलते। अगर मेरा मन अंदर से किसी माया को स्वीकार नहीं करता, पैर जमते भी हैं। सूखे साबुन पे सूखा पैर रखो, सॉफ्ट होके जम जाएगा पैर, साबुन सॉफ्ट हो आएगा। पानी हो अगर, फिसलने का बराबर डर है। तो जब मेरे पास बर्फ पर भी चलने के लिए मजबूत डंडे हैं, नुकीले, श्रद्धा विश्वास जमा के चल रहा हूं, कहां से पैर फिसलेगा? क्यों फिसलेगा? नहीं फिसलेगा। पर ये माया है अंदर की। सजगता की जरूरत है, क्योंकि मन आपका कंपैरिजन करता है। जब आप झूठी रोशनाइयों में घूम घूम के आओ तो फिर ये सच थोड़ा हजम होने में दिक्कत आ जाती है। मन कंपेयर करने लगता है, ऐसा वैसा। हमारे पास चिकनी चुपड़ी बात होती नहीं। आओ जी, बैठो जी, गले लगाए जी, फलान करें जी। कल भी कोई आया, पैर छुआ एक बार, फिर दोबारा मैंने डांट दिया, मैंने कहा परे हो जाओ, बार बार क्यों करते हो, जरूरत नहीं, कोई दिखावा नहीं। मेरे पैर क्यों छूते हो, तू खुद ब्रह्म है, कहां से कम हो तुम मेरे से, हम तुमसे कहां से ज्यादा हैं। सच को कैच करो। तू प्यार का सागर है, मुझे चूमने चाटने की जरूरत नहीं है किसी को, तू खुद प्यार का सागर है। प्रकट कर अपने अंदर के स्रोत को। जो दादाजी का एक्चुअल ज्ञान है उसको कैच करो। कंपेयर मत करना कुछ भी कहीं से भी, सच को जानना। Know the truth and this truth will make you free. ज्यों ज्यों इस सच को जानोगे ये सच तुम्हें मुक्त करेगा। ज्यों ज्यों इस सच को जानोगे अंदर की बेड़ियां कटेंगी, हथकड़ियां टूटेंगी। मुक्त स्वरूप आत्मा होते हुए अभी तक भी हम ख्यालों के, मन के, विकारों के इतने बंधनों में क्यों हैं? है तो मुक्त स्वरूप ना। अगर देखा जाए, हमने अपने स्वरूप का अगर विचार किया हो, मैं कैसा हूं, मेरा स्वभाव, मेरा स्वरूप क्या है, मैं मुक्त स्वरूप आत्मा हूं, लेकिन मेरे को फिर भी मन के कितनी तरह के ख्याल बांधे हुए हैं, मैं उड़ क्यों नहीं पा रहा हूं? कभी ये विचार करो, मुक्त स्वरूप होते हुए भी मुझे बंधन किस चीज का है? अब योग वशिष्ठ में बड़ा अच्छा बोला, कहता है ना तुझे किसी ने खरीद किया, ना तुझे किसी ने बेचा, तो भी तेरी हालत गुलामों से भी बदतर क्यों है?
अब इस बात का हम विचार करें, खरीदा बेचा किसी ने नहीं, अच्छा बेड़ियां कोई नजर आती नहीं हाथों पैरों में, अंदर वाला फिर भी घुटा हुआ है, अंदर वाला फिर भी बंधा पड़ा है। वो एक मुक्त हंसी अंदर से आती नहीं। हंसते हो लेकिन दिखता है कि घुटी हुई हंसी है, मुक्त हंसी नहीं है, जो एक आत्माकार की हंसी होती है। गुरुजी की हंसी देखी थी, खनखनाती हंसी। तुम्हारी हंसी क्यों नहीं खनखनाती? तुम्हारी आवाज क्यों नहीं खनखनाती? तुम चलते हो तुम्हें क्यों नहीं महसूस होता तुम उड़ते हो जैसे? क्या बंधन है? ये बंधन मेरे विचारों के बंधन है, ये बंधन मेरे ख्यालों के बंधन है, ये बंधन मेरे अहंकार का बंधन है, ये बंधन मेरी अपनी माया का बंधन है, जो मैं अपनी चौगिर्द फैला के बैठा हुआ हूं। बच्चा पहले बाथरूम कर देता है, फिर उसी में फिसल जाता है, मां दो और मारती है। हमारी हालत क्या है? ये जो बाहर से हमको रस आते हैं, बाहर से जो हमको स्वाद आते हैं, यही माया हमने अपने चौगिर्द फैलाई हुई है, जिसकी वजह से हमें कहीं पोजिंग करनी पड़ती है। सजावट, बनावट, दिखावट, ये तीन चक्करों में पड़ना पड़ेगा। अगर बाहर से प्रशंसा चाहिए, वाहवाही चाहिए, अच्छा बनना है लोगों के लिए, ये सजावट, बनावट, दिखावट की पोजिंग चलेगी। फिर जब तक हम नॉर्मल नेचुरल अपने स्वरूप में नहीं आते, बार बार दादा का वचन चलता है, be as you were, be as you were. जब तक उस स्थिति में नहीं आओगे ना, काम नहीं बनेगा। बाहर की सारी पोजिंग माना शरीर की बात, बार बार शरीर की बात, बार बार देह की बात। इसीलिए आप देखो आपके स्वभाव में भी ना एक स्टेबिलिटी नहीं आती है। अब ऐसे मैं पूछूंगा, भाई तुम सच्चे हो? बोलोगे हाँ जी मैं तो बड़ा सच्चा हूं। पर देखो सच्चे होना बड़ा मुश्किल काम है। गंगा गए गंगा दास, यमुना गए यमुना दास। स्वभाव में स्टेबिलिटी नहीं आती। देखते हो जो जैसा है उसके सामने वैसा कर दो, अगले के लिए अच्छे बन जाएं। स्टेबिलिटी क्यों नहीं आती हमारे अंदर? क्योंकि हमने अपने स्वरूप का स्वभाव प्रकट नहीं किया, हम फिर शरीर की बात में अड़े हुए हैं।
फिर हम बाहर से अच्छे बनने में लगे हैं, प्रशंसा जीतने में लगे हैं, ये सब नहीं है मेरा एम। मुझे अपने आत्मा के स्वभाव में जागृत होना है। मैं जो शुद्ध स्वरूप हूं, शांत स्वरूप हूं, मैं जो मन से सच्चा, मुख से सच्चा, मेरी बात ही एक है, मेरे को अपने उस स्वरूप में जागने की बड़ी जरूरत है। उस जागृति में आना है। बहुत समय चला गया फालतू के काम करते हुए। देखा जाए ना, हम पहली पौड़ी नहीं चढ़े। नानक साहब ने बोला, मन साचा मुख साचा सोए, अवर ना पेखे कसबिन कोए, नानक ए लक्षण ब्रह्म ज्ञानी होए। पर हम पहली पौड़ी भी पास हैं, पूछो अपने से, अभी नहीं कह सकते, क्योंकि हमेशा मन और मुख की बात एक नहीं है, बदल रही है, कभी कैसे चेंज हो जाता है, और कभी-कभी पता होता है, कहीं कहीं पर देखो आप पोजिंग कर रहे हो, आपको पता है, पर आप वश हो जाते हो कभी परिस्थितियों के, कभी मन के वश हो जाते हो, चलो कोई बात नहीं पोजिंग कर लेता हूं। देखा है कभी कभी तो बाहर से चलो गुरु भी एक होता है, पर कोई बात नहीं, जहां बैठा हूं इनको भी गुरुजी कहता हूं, उधर भी गुरुजी कहता हूं, फिर पंगे में पड़ रहे हो। अंदर वाले को पता है तुम एक जगह झूठ बोल रहे हो, क्यों बोल रहे हो? जहां बोलने को सच ना हो ना, मौन बड़ा बेहतर, बोलो मत। ये छोटे छोटे स्वभाव मिलके ना हमें सच्चियारा नहीं होने देते हैं। छोटी छोटी बातों में जो हम गलतियां करते हैं, बड़ी गलतियां नहीं है हमारे पास, छोटी छोटी गलतियों के कारण हमारे पैर फिसल फिसल जाते हैं, हमारी ब्रह्माकार वृत्ति नहीं रह पाती है। हम नहीं कह सकते कि हम पूरे पूरे ज्ञान में खड़े हैं, नहीं हो पाते खड़े, क्योंकि हम छोटी छोटी गलतियां करते रहते हैं, कभी किसी प्रभाव में, कभी किसी जबरदस्ती किसी की हाँ में हाँ मिलानी, क्यों मिलानी है? तुम सच्चाई से अपना पहलू रखो ना, सीधी बात है। अगर कोई पूछ भी रहा है हाँ में हाँ क्यों मिलानी, कह दो ना भाई मेरे हिसाब से ऐसे, बाकी आप जो कह रहे हो ठीक वही होगा, पर अभी मेरे अंदर बात ये, मन कहेगा कोई नहीं ना, ऐसे कह दूं फिर अगले को लगेगा मैं उसकी बात काट रहा हूं, कह देता हूं, हाँ कर छोड़ता हूं। फंसते हैं हम, ऐसी चीजों में भी फंसते हैं।
सावधानी से चलने का मार्ग है, अपने आप को ढीला छोड़ने का मार्ग नहीं है। जो खरा सच लेने आए हो उन खरी कसौटियों पे अपने को हर पल तौलते जाना है, चाहे बैठे हो व्यवहार में, चाहे बैठे हो संसार में, पर जो खरा सच पाने की ख्वाहिश है ना, उस कसौटी पर अपने को तौलो जरूर, बार बार तौलो, हर समय अपनी चेकिंग में रहो कि मैं सही जा रहा हूं। भगवान हम लोगों को बोलते थे शुरू में, रात को बैठ के सुबह से रात तक का एक बार ब्यौरा जरूर जांच लेना, कहां कहां ज्ञान के विपरीत चले गए, या पूरा टाइम तुम्हारा आचरण ज्ञान से मैचिंग था, क्योंकि ये भी जानने वाली बात है। अगर जानना नहीं तो मुश्किल हो जाएगा। जानना है, और एक बार जानने की आदत डालो, अंदर वाला आपको छोटे से छोटे विचार पे भी जागृत करेगा। एक बार आदत डाल लो अपनी सेल्फ चेकिंग की, सेल्फ इंक्वायरी की, फिर तो आप देखना छोटा सा भी कोई विचार भी कर लोगे ना गलत, अंदर वाला बाइट करेगा। सपने में भी आके भगवान सुजाग करेगा कि तुझे ये विचार नहीं करना चाहिए था, तुझे ये कर्म नहीं करना चाहिए था, तेरे को ऐसे नहीं चलना चाहिए था। और जब ये जागृति शुरू होती है तब हम मानते हैं विवेक जागा, तब हम मानते हैं भाई इस व्यक्ति का विवेक जागा है, अब ये जागृत होके चलता है। आत्म जागृति यहीं से शुरुआत होती है। क्रांति शुरू होगी तो जागृति तक पहुंचोगे। एक क्रांति शुरू होनी चाहिए अपने अंदर में, हर पल की, हर पल की सावधानी, हर पल की जागृति। एक एक्शन भी करो, एक शब्द भी बोलो, वॉच योरसेल्फ। बोला ना वॉच, वॉच क्या कहती है? Watch your words, watch your actions, watch your thoughts, watch your character and watch your habits. अब ये बाहर की वॉच टाइम देखने वाली, ये हर टाइम हमारे साथ है, लेकिन जो एक्चुअल वॉच हमारे साथ होनी चाहिए कि मैं अपने को वॉच करूं, वो हमारे साथ नहीं रहती। वो साथ रखनी ज्यादा जरूरी है।
बहना नहीं है कहीं भी, संभलना है, डिफ्रेंशिएट करना आए। देखो वाणी भी बहुत अच्छी कोई बोल सकता है, लेक्चरार का लेक्चर भी है, नो डाउट, लेक्चरार का लेक्चर भी बड़ा अच्छा होता है, लेकिन एक अनुभवी पुरुष की वाणी होती है। दादाजी की वाणी में बहुत शब्द नहीं थे, फिर भी वो सरल वाणी यहां टच करती है। मन हमारा ना कभी कभी तौल ही नहीं पाता, वो सोचता है शायद सारे ना एक सा ज्ञानी सुनाते हैं। geeta bhagwan बोलते थे अगर तुम्हें ये डिफरेंस करना ही नहीं आया तो भी तुम्हारा काम खराब है। डिफरेंशिएट करना आए, सत्य की अनुभव की मंजी हुई वाणी क्या है और एक बार से बंधे हुए शब्द क्या हैं, क्योंकि शब्द बांधना बहुत आसान होता है। पढ़ लो, किताबें पढ़ लो, लेक्चर तैयार कर लो, दृष्टांत याद कर लो, बातें याद कर लो, उनसे कोई फायदा नहीं निकलता। दादाजी बोलते थे लेक्चरार का लेक्चर कैसा है, जैसे रॉकिंग चेयर पे बैठा हुआ डॉक्टर, वो कुर्सी उसको कहीं ले नहीं जाएगी। ऐसे जो कोरा लेक्चर करेगा उसकी वाणी से तुम किसी अनुभव के तल को नहीं छू पाओगे, सिर्फ अच्छा लगेगा बाहर से, पर अंदर कोई स्थिति दृढ़ होवे, कोई क्रांति छिड़े अंदर, कोई विकार खत्म हो अंदर से, कोई दृढ़ता आए अंदर से, कोई अंतर्मुखता बढ़े, वो सब नहीं हो पाएगा। ये भी पहचान करनी पड़ेगी, मालूम होना चाहिए। geeta bhagwan बोलते थे अगर अष्टावक्र मुनि बोलता, राजा जनक बोलता अष्टावक्र मुनि को, आप जैसा ज्ञान ना फलाना भी सुनाता है, अष्टावक्र जनक को लात लगा के बाहर निकाल देता। कभी भी कोयले की तराजू में हीरा नहीं तुलता है, हीरे का तराजू ही अलग है। तुम कोयला हीरा बराबर कर देंगे, बराबर हीरा भी पहले कोयला था, लेकिन जितने प्रोसेस से वो निकल गया अब वो करोड़ों का हो चुका, अब कीमत बढ़ गई है। पीछे वाला कोयला भी अब हो आए ना अगर हीरा, तो भी उसकी कीमत कम ही रहने वाली है, क्योंकि जितना पुराना हीरा, जितने कट ज्यादा, जितना अनुभव ज्यादा, उसकी वैल्यू बढ़ने ही वाली है, घट नहीं सकती। चौतरफ जागृति, एक तरफ की जागृति नहीं, चौतरफ जागृति। चाहे तुम निष्काम में, चाहे तुम सकाम में, चाहे तुम गुरु के पास, तुम्हें हर तरह से अवेयरनेस होनी चाहिए। जो अवेयर नहीं है वो अपने जीवन से दगा कर रहा है, और जो अवेयर है वो अपने जीवन को सही दिशा में ले जाएगा। गुरु से मिलती है पूर्ण जागृति, फुल अवेयरनेस। धोखे में मन ना आए और ना किसी को धोखे में डाले। बड़ी बीमारी है अंदर वाले को धोखे में आ जाता है बार बार। कोई चार शब्द बोले धोखा होने लगता है। निष्काम में तो और बड़ी मुसीबत। लोग कह कह के ही भगवान बना छोड़ते हैं, हो या नहीं हो। जहां चले जाओ, आप तो क्या नहीं, आप तो क्या नहीं। अरे आप तो क्या नहीं, किसी सिद्ध पुरुष के सामने आओ, वो बताएगा। अनपढ़ों के बीच में तो एबीसी याद करने वाला भी तो बहुत एजुकेटेड है। कौन लोग तुम्हारी प्रशंसा करते हैं? जिनको ज्ञान का अनुभव ही नहीं है। जो बताओगे बोलेंगे हाँ जी, जो शब्द बांध दोगे अगले कहेंगे वाह वाह आप तो क्या सुनाती हैं। और खुदा ना खास्ता आवाज मीठी हुई, थोड़ा बोलने का अकल हुआ, लोग कहेंगे आपके अंदर तो सरस्वती का वास, आप तो बिल्कुल अपने गुरुजी से भी अच्छा बोलते हो, वाह वाह। कौन लोग बता रहे हैं? अंधों में काना राजा, अंधों की जमात में जा बैठे तो तुम ही राजा हो, कौन सी बड़ी बात है। पर आओ ब्रह्म ज्ञानी के सामने, हम देते हैं माइक, करो SATSANG थोड़ा सा, हम सुने कौन सी आत्मा तुम्हारे अंदर विराजमान है। तो यहां तो जो बात करोगे गुरु पर खच्चे उड़ा देगा। इसीलिए मन को गुरु से परहेज अच्छा लगता है, प्रेमियों का प्यार अच्छा लगता है, उनके बीच जा बैठे, उनसे बातें करें, क्यों चढ़ाएंगे सब झाड़ पे। और गुरु के पास आओ, एक झटके में धरती पे फेंकेगा उठा के। और ये होता है, हमने तो बहुत महसूस किया था अपने शहर से कितने अच्छे होके चले जाओ। पहले ही दिन पहुंचो, भगवान का वो सत्संग होता था, सब धराशायी, समझ आ जाता था कोई औकात नहीं है अभी, अभी मंजिल बहुत आगे है, अभी चलने का है, बढ़ने का है। इसीलिए तो गुरु टांग खींचता है हमारी। अच्छा तो बहुत है, हम फ्री होते कार्य करें, फ्री होते हो साधना करो, लिखो, पढ़ो, मनन करो, विचार करो, एक घंटा अकेले समाधि में बैठ जाओ अपनी। फ्री होके ये क्यों करना? फ्री होके फंसने की कोशिश क्यों करनी? फ्री होके छूटने की कोशिश क्यों ना करें? ठेकेदार तो बन जाएंगे हम दस के, लेकिन ठेका उठा सकते? वेड़ा पाण लुड़ी दिए हथ भी अनखे, अपना बेड़ा डूबा जा रहा है, हम हाथ देने चले भी गए चार लोगों को, कैसे दे सकते हैं? ये भी एक सच्चाई होनी चाहिए। जब मैं खड़ा नहीं हूं तो मुझे वो सब बोलने की आवश्यकता क्यों है? मैं पहले खड़ा तो हो जाऊं, स्ट्रांग तो हो जाऊं। इतने साल मैंने खुद गवा लिए सत्संग में बैठ के, ज्ञान की गहराई नहीं समझ आई। फिर अब एक नया कंबल ओढ़ने जा रहा हूं माया का, नो, सब साइड में करके बिल्कुल अपने लिए ईमानदार होके खड़े हो जाओ। रोज अपने से आंख मिला के अपने विकार याद करो, अपनी गलतियां याद करो, बड़ी जल्दी बढ़ोगे। पर अगर आईने से छिपने लगे, आईना देखकर आईने से ना डर रे, आईने से बचकर तू किधर जाएगा। आईने से नहीं भागना कभी भी, आओ आईने के सामने और हिम्मत रखो, आईना जो दिखाए उसको देखो, आने दो, क्योंकि जब मुझे पता चलेगा तो मेरा अभ्यास भी तो बढ़ेगा। मान लो डर लगे, इतनी गलतियां रोज, इतनी गलतियां, हाँ तभी तो प्रैक्टिस शुरू होएगी। नहीं तो ये जो बैठे हो ना आराम से, टांग पे टांग चढ़ा के रात को देखते हो टीवी आराम से, दिन में मारते हो गप्पे सहेलियों से, फिर ये एक मोबाइल मिला हुआ है बातें करने को, फिर एक ये मोबाइल मिला हुआ है मैसेज ट्रांसफॉर्म करने को, चलो भाई इधर का उधर माल, उधर का उधर माल, ये सारा समय वेस्ट होता जा रहा है। अभी अंतर्मुख, बिल्कुल अंतर्मुख। सतगुरु सहज समाधि सिखाया, शिवोहम का मंत्र बताया। सुना है भजन? कौन से कानों से? बहरे कानों से। कभी प्रश्न क्यों नहीं किया? सतगुरु सहज समाधि सिखाया, हमने तो सीखी नहीं, आप क्या बोल रहे हो? पूछा geeta bhagwan को झकझोर के, पूछा गुरु जी को झकझोर के, आपके दर पे ये भजन कैसे चलता है? हमें तो अनुभव नहीं हुआ है।
पर बल्कि तुमने भजन गाना सीख लिया। मैं भी गाता हूं, सतगुरु सहज समाधि सिखाया। सहज समाधि पता है किसको कहते हैं? निरसंकल्प समाधि। सहज समाधि किसको कहते हैं? सर्व में पेखे भगवान और एक ही भाव में रहे आनंद में, समबुद्धि समदृष्टि, सहज समाधि है ये। शिवोहम का मंत्र बताया कि गुरु ने मुझे अपनी आत्मा का निश्चय पक्का कराया। शिवोहम ओम, इस निश्चय का आधार देके सहज समाधि में खड़ा कर दिया गुरु ने मुझे। सोचा ही नहीं हमने, भजन सुन लिए, भजन गा दी, अपनी छुट्टी पाई। क्यों भाई? अगर गुरु के दर पे सहज समाधि सिखाई जाती है, मैंने क्यों नहीं सीखी अभी तक? अगर शिवोहम का मंत्र गुरु जपवाता है, मैंने क्यों नहीं जपा? क्यों नहीं मैंने ऐसा मंत्र जपा गुरु के पास बैठ के कि मैं भी सहज समाधि की स्थिति में आ गया होता अब तक? मैं क्यों रुलता फिर रहा हूं अभी तक? बैठूं भी ब्रह्मज्ञानी के दर पे और कौए की तरह थूक खंगारे खाऊं। हंस क्यों नहीं बना मैं अभी तक? मोती चुगने क्यों नहीं आए मुझे अभी तक? मुझे क्यों अपने स्वरूप के अनुभव नहीं हो रहे? मैं क्यों हंस की तरह मानसरोवर में नहीं हूं हर समय? मैं ताल तलैया क्यों चला जाता हूं? सोचूं ना अपने से बैठ के कभी, विचार करने की जरूरत है ना। हम तो अपने लिए नए नए बखेड़े खड़े करते रहते हैं। चलो आज ये बखेड़ा, चलो आज वो बखेड़ा। क्यों बखेड़ा भाई? किस चीज का बखेड़ा? परसों भी कोई आया मेरे पास, शादी का कार्ड देने आए। फिर SATSANG में एक आती हैं, मेरे को वो बिल्कुल मां जैसी लगती हैं, मैं उसको मां बोलती हूं, उसको भी कार्ड दे के आऊं। मैंने कहा सुनो, SATSANG में किसी व्यवहार का स्थान नहीं है। माएं पहले ही बहुत हैं, अब सबको ब्रह्म करके देख, भगवान करके देख सबको। बड़ी माएं बना ली दुनिया में, बड़ी बेटियां बन गई दुनिया में, अब यहां आके एक नया कचरा मत फैलाओ। पहले वाले तो व्यवहार जगत भूलते नहीं तुम लोगों के, यहां नए पैदा कर लो। फिर आज वो मां बनी, फिर कल वो देगी, तू लेगी, फिर तू देगी, झंझट मेरी जान को खड़ा हो जाएगा। मैंने कहा कोई कार्ड नहीं देना, लाना होगा तो हम अपने साथ लाएंगे, बैठ जाओ चुप करके। बीमारी अंदर वाले को। अब geeta bhagwan ने, geeta bhagwan को किसी ने लिखा था, आप मेरी बहन जैसी हो।
किताब होगी सबके पास गीता भगवान के लेटर्स की। आज ये वाला पत्र पढ़ना जाके। किसी ने बोला था आप मेरी बहन जैसी हो। गीता भगवान ने चिट्ठी लिख भेजी उसको, बहन मैं किसी की नहीं हूं, मैं जो हूं मेरे को वो जानो। तुम बोल सकते हो किसी को? कोई तुम्हें जो कह रहा है तो मेरी मां, तो मेरी बहन, तो मेरा फलाना, एक चमाट लगाओ सीधी। बोला गुरु क्या पक्का करा रहा है, तुम फिर यहां बनने बनाने आ जाते हो। और तुम लोगों के ऐसे हजारों रिश्ते होंगे, मुझे पता है। तुम किसी के कुछ हो, किसी के कुछ हो, किसी के कुछ हो। थोड़ा सा SATSANG सुनाने वाले के नजदीक चले जाओ तो ही चार तुमसे रिश्तेदारियां गांठते हैं, क्योंकि काम आओगे। जरा मंत्री संतरी की पहचान होगी, SATSANG सुनाने वाले से काम हो जाएगा। भजन शजन गाना आता हो तो वैसे लोग तुम्हें अपना बना लेंगे। मेरे घर SATSANG हो तू जरूर आना बहन, नाचना आके, भजन गाना। और तुम पूछोगे भी नहीं कि मैं नाचने वाली दिखती हूं तेरे को, नाचने आऊं या मैं SATSANG सुनने आऊं। तुम खुश हो जाओ, मेरे को खास बुला गई हूं, बार बार फोन आ रहे हैं, आप तो जरूर ही आना, आपके बिना रौनक नहीं होगी। और मेरे जैसा हो ऐसे के घर बिल्कुल ना जाए। बैठ, हमको क्या समझा है तुमने? असल में तुम्हें अभी अपनी खुनकी नहीं है, है अपनी खुनकी नहीं है, तुम रहते ही नहीं ब्रह्म के भाव में, तुम थोड़ी थोड़ी देर में खुद ही उतर जाते। मजा आता है तुम्हें बहन जी बनने में, भाई साहब बनने में, किसी का कुछ बनने में, किसी का कुछ बनने में मजा आता है। व्यवहार फैलाने में मजा आता है, इससे ये काम निकल जाए, उससे वो काम निकल जाए, बस यही सब करते रहते हैं। ज्ञान भीतर उतरता नहीं। अगर गीता भगवान की तरह अपनी पावर में रहो, निश्चय का जवाब हो ना आपके पास भी, भाई मैं किसी का कुछ नहीं हूं, मैं सिर्फ अपने गुरु का बच्चा हूं, किसी रिश्ते का इल्जाम ना लगाओ मेरे ऊपर। पर अंदर वाला तो खुशी हो जाता है, सारे मेरे को इतना प्यार करते हैं। ये प्यार है, एक नया जंजाल है। तुझे तेरी आत्मा से उतार के सबने देह में खड़ा कर दिया है, ये प्यार है। खुश हो जाते हैं, प्यार है। कहां का प्यार है भाई ये? किस चीज का प्यार है? एक SATSANG करती थी कहीं, वो कोई उसकी माँ उसकी बेटी बन गई, कोई बेटा बन गया। भगवान ने एक दिन वो गालियां दी, बोले रन तूने तो यहाँ खटमल का परिवार खड़ा कर लिया, सौ रिश्तेदार बना लिए यहाँ तूने। तू ज्ञान सुनाती है तो रिश्ते गांठती फिरती है एक एक से।
अब ये होश गुरु के बिना कोई दे ही नहीं सकता। हम लोग किसी को नहीं कहते तू मेरा भाई, तू मेरा फलाना, तू मेरा टीरा। भैया हम ना किसी के ना कोई हमारा। वो एक तो संभलते नहीं जिनको अपना बनाया, वही पूरे समझ आ जाए, वही पूरे संभल जाए, उन्हीं से पूरी निभ जाए बाबा, बहुत है। ये कौन सी नई माया खड़ी कर लें, पर तुम खुश हो जाते। हर एरिया के लोग मेरे को प्यार करते हैं, फिर क्या हो जाएगा उससे? बुलाया तो तुम्हें तुम्हारा स्वरूप याद तो जीव भाव कराया है, तो सांसारिक रिश्ता, फिर कोई दे जाएगा, कोई ले जाएगा, मिठाई का डिब्बा दे जाएगा, कोई गिन्नी दे जाएगा, कोई चॉकलेट्स दे जाएगा। ले भाई, अब घर वालों से कर्म खत्म हुए नहीं, इन लोगों से नहीं बंद गए, बंद गई कर्म की गांठें नहीं बंद गई। तुम्हारा SATSANG किस दिशा में जा रहा है, मुझे तो अभी ये समझने का है पहले, या तुम मुझे समझो या मुझे समझाओ। तुम्हारा SATSANG किस दिशा में जाता है और तुम किस दिशा के लिए चले थे? आया था हरि भजन को और यहां आके भी तू ओटन लगा कपास। रजब तय कयो गजब, बांधे सिर पर मोर। आया था हरि भजन को, तू तो चला नरक की ओर। नया नरक पैदा करता है तू अपने लिए। वापस हो, कम बैक। तुम्हें तो अभी SATSANG की मायाओं से भी बाहर निकालना पड़ेगा। निकलो बाहर इससे भी। अकेले होके भक्ति करो, बिल्कुल अकेले होके। अभी अभी गीता भगवान की वाणी थी, एकांतिक सुख भी मैं बनाऊं। पता नहीं तुमने ध्यान दिया कि नहीं। इतना प्यारा शब्द लगा उनके मुंह से सुन के, एकांतिक सुख कौन है? मेरा प्रीतम, मेरा भगवान, वही मेरा एकांतिक सुख है। अब एकांतिक कैसे होगा? जब मेरी एक मैं का भी अंत होगा। और तुम्हारे साथ कितने हैं? कितने हैं तुम्हारे पास? इन सब को हटाओ अंदर से, अपनी एक मैं भी हटाओ, तो एकांतिक सुख भी तेरा भगवान बन जाएगा आके। कभी तुम्हें एकांत होने ही नहीं देगा, हरदम साथ रहेगा तुम्हारे। इसीलिए मैंने बोला हर तरह की माया से बचाओ अपने को, हटाओ भी, बचाओ भी, और अगर कहीं मन चले तो बताओ भी, लेकिन किसी माया में इन्वॉल्व मत होना, किसी माया में उलझना मत, वरना अधूरे रह जाओगे। अपने किए इकरार हमें करने हैं पूरे, ऐसा ना हो राह में हम रह जाएं अधूरे। अधूरे नहीं रहना है, ये इकरार इसी जन्म में पूरे करने हैं। गुरु ने बहुत कृपा की है, परम गुरु से पूरी लेन देन नहीं की ना, उनको समझा नहीं पूरा, इसलिए हम बीच में भ्रमित हो गए।
पर अभी जागो, अभी पूरा लेन देन करो और अपनी मंजिल पे खड़े हो जाओ। गुरु का सपना तुम्हें पूरा करना है, गुरु के संकल्प को पानी देना है, गुरु का एम अपना एम बनाना है। नहीं तो तुम गुरु के भी दोषी कहलाओगे, गुरु के चोर कहलाओगे। मेहनत लिया उनसे पर सच्चारे होके बड़े नहीं, ऐसा मत करना कभी भी।